यहां ये भी सोचने की बात है और इसी खास संदर्म में और इसी खास संदर्म में ही कल दिनाक तीन जून को दिली बीएसपी केंद्री कार्याले में उत्तर परदेश के पार्टी संक्ठन के सभी वरिष्ट पदादिकारियों एबंजन प्रतिनिद्यों की एहम बैठट में इन चुनाप परिनामों की काफी गहन समिक्षा की गए और समिक्षा में ये पाया गया कि बीएसपी जिस प्रकार से परंपूजे बावसार डॉक्टर भीमरा वंबेड करके मिशन पर चलने वाली एक करमठ अनुसासित व्यक्याडर अधारित पार्टी है और उसी के तह सपा से गडबंदन करके उसी मानसिक्ता के तह चनकर सपा से गडबंदन करके बड़े मानपता बादी लक्ष की प्राप्ति को लेकर ये चुनाप लड़ा गया था लेकिन दुख की बात ये है कि इस मकसद में इस मकसद में भी हमें कोई खास सफलता नहीं मिल पाई है जिसके तथा उन्हें अपने आप में बीएसपी के कैडर की तरह ही किसी भी हाल में त्यार होने के साथ साथ बीजेपी की घोर जातिवादी, संप्रदायक वे जन्वरोधी नितियों से परदेश देश यानि की उत्तर परदेश देश वे समाज को मुक्ति दिलाने के लिए काफी कठोर संगर्स करते रहने की सर्थ जरूरत है जिसका एक अच्छा मौका सप्पा के लोगों ने इस बार चुनाओं में गवा दिया है लेकिन अब आगे इन्हें इसी इसाब से काफी तियारी करने की जरूरत भी है और जदी मुझे लगेगा कि सप्पा परमुक अपने राजनितिक कारियों को करने के साथ साथ अपने लोगों को मिश्टरी बनाने में काम्याब हो जाते हैं तो फिर हम लोग जरूर आगे भी मिलकर साथ में चल सकते हैं अभी कोई परमानेंट कोई ब्रेक नहीं लगा है यदि हमें लगेगा इस बात को मैं फिर दोराती हूँ और जदि हमें लगेगा कि सप्पा परमुक अपने राजनितिक कारियों को करने के साथ साथ अपने लोगों को मिश्टरी बनाने में काम्याब हो जाते हैं तो फिर हम लोग जरूर आगे भी मिलकर साथ में चलेंगे और अगर वे किसी कारणवस इस काम में सफल नहीं हो पाते हैं तो फिर हम लोगों का अकेले ही चलना जादा बहतर होगा इसलिए वर्तमान इस्तिती में अब हमने को कि अभी उनकों लोगों को परिवर्तित करने में टाइम लगेगा और जो कुछ सीटों पर बाई अलक्षन यूपी में होने वाले वो तो कभी भी अनुस हो सकते हैं इसलिए वर्तमान इस्तिती में अब हमने उत्तर प्रदेश में यहां कुछ सीटों पर होने वाले उप चुनाबों में फिलाल अकेले ही यह चुनाब लड़ने का फैसला लिया है तो यह मुझे अपने बात क्यूं आपके सामने रखने पड़ी है कल जो मैंने यूपी की जो रिव्यू बैठर बुलाई थी अलक्षन का नतीजा आने के बाद तो मैंने कोई मीडिया को कल कोई बाइट नहीं दिया था ना कोई प्रेस लोग जारी किया था और हमारे लोग भी मीडिया से धूरी रहते हैं पार्टी के लोग लेकिन कल पूरे दिन बर रात भर इस तरीके से उसको गलत तरीके से मेला फाइट इंटेंशन से और ऐसा लगना था कि जैसे वो दूसरी पार्टियों के हाथों में खेल रहे हों तो गलत तरीके से उसको हाइलाइट किया गया तो मुझे जब मैंने खुद आज सुबह देखा को कि कल में बहुत बीजी रही तो मैं देखनी सकी टीवी जो है तो लेकिन आज सुबह जब मैंने कुछ टीवी चैनल देखें और उसको गलत तरीके से जो मेरे स्टेट जो मेरी तरफ से जो ब्यानबाजी मेरी तरफ से जो रोपोर्ट दी गई है तो मुझे कुछ ऐसा लगा कि मुझे अब खुदी मीडिया में आकर इस्तिती को सपस्ट कर देना चाहिए इसलिए मैंने आज अपने जो कल जो भी कुछ दिसाइड हुआ है वो मैंने आप लोगों के सामने रख दिया है धन्यवाद